हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे और अपनी लाइफ को पूरी तरह एंजॉय कर रहे होंगे और साथ साथ में पढ़ाई पे भी ध्यान देना है। आइए अब बढ़ते हैं अनुस्वार की ध्वनि की ओर। क्या होती है अनुस्वार की ध्वनि? बच्चों, रेखा के ऊपर जो बिंदु लगाया जाता है उसे अनुस्वार कहते हैं। तो इस अध्याय में हम अनुस्वार के विषय में जानेंगे। हम अनुस्वार वाले शब्द पढ़ेंगे और फिर वाक्य बनाएँगे जिसके अंदर अनुस्वार वाले शब्द आएँगे। तो आइए बढ़ते हैं पहले अनुस्वार की ध्वनि के शब्दों की ओर। तो जैसे हमारे सामने दो चित्र दिए गए हैं, झंडा, शंख। इन दोनों शब्दों में वर्ण झ और श के ऊपर अनुस्वार का चिन्ह है। अनुस्वार का चिन्ह एक बिंदु के रूप में दर्शाया जाता है और इसका उच्चारण न की तरह होता है, हल्का न। तो आइए शब्द जाने, जैसे अंग, रंग। कहाँ से उच्चारण होता है? नासिका से, यानी नाक से आप इसका उच्चारण करेंगे। दंग, गंगा, पंखा, गंदा, जंगल, मंगल, चंदन, अंगूर, लंगूर, मंदिर, गंगा जल, बंदनवार, सतरंगा। तो आ गए ना अनुस्वार। इसका उच्चारण हमेशा नाक से किया जाता है। आइए अब वाक्य भी जानें। जैसे शंकर और चंदा मिलकर पतंग उड़ा रहे हैं। चंदा संगम के किनारे रहती है। जोर देना है आपने नाक के उच्चारण पर, तभी आपको समझ आएगा कि ये अनुस्वार है। संगम गंगा का ही एक अंग है। गंगा के किनारे एक मंदिर है, मौके ऊपर अनुस्वार का चिन्ह है। मंदिर के ऊपर झंडा लगा है। मंदिर के अंदर कई लंगूर और बंदर बैठे हैं। बंदर संतरा खा रहे हैं। मंदिर में शंख और घंटा बज रहा है। जब आप उच्चारण करेंगे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि कैसे अनुस्वार का उच्चारण नाक से आता है और यही आपने सीखना है। आप इसे सीख गए तो अनुस्वार का चिन्ह लगाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।